क्यों आलोक मौर्य गलत नहीं है?
आलोक मौर्य क्या गलत है? उसने अपना जो है एक सफाई कर्मी की नौकरी करके इनको पढ़ाया लिखाया, जो भी उसके पास अनुसार था उसके अनुसार इनको व्यवस्था दिया, और ये व्यवस्था दे करके जब ये बड़े पद पे हो गई तो उसको ठुकरा दी।
क्या महिलाओं का यही काम है, खाली जो पति के हैं वही सुने?
अरे सीधी सीधी बात है, धर्मशास्त्र कहता है, नीति कहती है, सब लोग कहते हैं कि पुरुष के नीचे जो स्त्री रहती है उसका काम होता है कि पुरुष की सेवा करे, पुरुष का सम्मान बढ़ाए, और पुरुष का अपमान न करे। जिसने जो पौधा लगाया उसको न छाया दे करके ये पौधा दूसरे को छाया दे रहा है। और सब तालाब में एक ही मछली गंदी होती है जो पूरे तालाब को गंदा करके रखती है। अब एक तो एक jyoti maurya की, लेकिन प्रताड़ना कितनी औरतों को झेलना हो रहा है। आज हमारी ही बहन हो, किसी के यहाँ शादी कर दें हम, और आज वो शिक्षा ग्रहण कर रही हो, कल को हमने सोचा कि उसकी शादी कर देंगे वो शिक्षा ग्रहण करा देगा, तो वह किस बेस पे कराएगा? यही बेस पे कराएगा कि ये कल को जो है किसी पद पे हो जाए और हमको ठुकरा करके चली जाए।
आलोक मौर्य का आरोप है कि वो दस साल मेरे साथ रिलेशनशिप में रही, मेरे दो बच्चे हैं, तब उन्होंने नहीं कहा। आज मुझे sdm बनने के बाद धोखा क्यों दे रहे हैं?
इसलिए धोखा दे रही है कि मैं नीचे पद पे हूँ। आलोक मौर्य का कहना स्पष्ट है कि मैं नीचे पद पे हूँ, इनके बराबर का नहीं हूँ, तो इसलिए मुझे छोड़ करके जा रही हैं। हाँ, बड़े पद का ये जो है अपना जो है सोच रही है कि मेरा बड़ा पद हो और मुझे बड़े पद पे जो है उसका जो है कोई
हम्म जी।
लाभ मिल सके, और इनके साथ रहने में इनकी तौहीन ही दिखाई देती है। उस
तो आपका कहना है कि आलोक मौर्य सही आदमी है, राइट है।
आलोक मौर्य राइट है, उसमें राइट है।
तो कहीं आलोक मौर्य भी तो दबाव बना रहे होंगे, आखिर जो पर्दे के पीछे रहना चाहिए वो पर्दे के सामने आ गया।
क्या करें, अगर हम प्रताड़ित होंगे तो हम क्या करेंगे, पर्दे के आड़ में रहेंगे? अगर हमको कष्ट होगा तो मैं पर्दे के बाहर तो जाऊंगा ही। जब हमको कष्ट नहीं होगा तो मैं पर्दे के आड़ में रहूंगा। जब तक सहना, जब तक सहनता रहती है तब तक आदमी कोई बात को वायरल नहीं करता है। जिस दिन उसके हद से ऊपर जाती है उस दिन वो आदमी चिल्लाने लगता है, समाज में बताने लगता है कि मेरे साथ ये गलत हो रहा है, मेरे साथ ये बंदा जो है इतना जास्ती कर रहा है। तो यही बातें हैं।
ये बताइए, आलोक मौर्य जिस तरीके से अपने पत्नी के ऊपर sdm jyoti maurya के ऊपर आरोप लगा रहे हैं कि उनका अवैध संबंध है, manish dubey एक है, पीसीएस अफसर है, उनसे बातचीत होती है, उनके साथ रिलेशनशिप में है, अगर यही आलोक मौर्य के ऊपर आरोप लगा होता तब?
तो आलोक मौर्य को जेल होता, आलोक मौर्य सस्पेंड होते, क्योंकि यहाँ पर ये चल रहा है, लोग वोट की राजनीति कर रहे हैं, जो भी बड़े पद पे बैठे हैं या जो भी अधिकारी महिला आयोग के वो दबाव में काम कर रहे हैं। महिला चाहे जो भी कर दे उसके खिलाफ कुछ भी होने वाला नहीं है। पुरुष अगर जरा से भी लिप्त पाया जाता है तो उसके खिलाफ कार्रवाई होती है। बता दीजिए कि आप jyoti maurya के खिलाफ क्या हो गया?
उनको तो वहां से बर्खास्त तो कर दिया गया है।
बर्खास्त करने से क्या मतलब है बताइए? ये समाज में इतनी बुराइयां फैला करके इनको बर्खास्त कर देंगे, फिर ये कल जो आप वहां पर पद पर हो जाएंगी कोर्ट से।
jyoti maurya कह रहे हैं कि मुझे तलाक चाहिए, आपके साथ नहीं रहना है।
तो वो बच्चे दो पैदा किए, उनका क्या होगा? आप अपनी भविष्य के बारे में तो सोच रही हैं, लेकिन उन बच्चों को और उस समाज के बारे में तो सोचिए जिसका सब कुछ चला जाए। आप उसको कह देंगे मैं छोड़कर चला जाऊंगा, तो भाई उसको तो मार रही हैं आप ना, उसका तो जान ले रही हैं खाली। अब वो दो बच्चा पैदा कर दिए हैं आप, वो किस घाट लग-, लगेगा उसको लेकर के? वो अपने इज्जत को बचाना चाह रहा है आलोक मौर्य, और ये उसकी इज्जत को खत्म करना चाहती हैं।
कहीं आपको ऐसा नहीं लग रहा कि sdm बनने के बाद वो घमंड आ गया?
वो तो उस, जाहिर सी बात है कि उनको उस पद की गरिमा, उनको उस पद का जो है भा-, ज़्यादा जो है हाव भाव दिखाई दे रहा है उनके अंदर।
हम्म। हम्म।
वो जान रहे हैं कि जब तक मैं पद पे बनी रहूँ मेरे खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होगी, कोई हमारे खिलाफ जाएगा नहीं, क्योंकि जितने भी छोटे कर्मचारी हैं वो उनके खिलाफ जा नहीं सकते, कोई दो राय नहीं।
manish dubey के क्या होगा अब?
manish dubey का तो देखिए तो दोनों पक्ष खराब हो गया। ये उसके हुए धोबी का कुत्ता, न घर का न घाट का, न तो ये अपनी पत्नी के हो पाए न तो प्रेमिका के हो पाए। अब तो ये कुत्तों की तरह भी इधर उधर जा रहे हैं, भीगी बिल्ली की तरह भाग रहे हैं, अपना मुंह छुपा रहे हैं, समाज से छुपा रहे हैं, बेटे बेटी से छुपा रहे हैं, पत्नी से छुपा रहे हैं। ऐसा घृणित कार्य करने से इनको क्या मिल जा रहा है? तीन घर बर्बाद किए, अपना तो स्वतः बर्बाद किए, अपने बच्चों का भविष्य बर्बाद किए, इधर आलोक मौर्य का भी बर्बाद किए और इधर jyoti maurya को भी बर्बाद किए।
हम्म। तो ये सब सब दुख की बातें हैं।
बहुत ही दुख की बातें, दुख की बातें नहीं, बहुत ही अधिक से अधिक दुख की बातें, जिसका कोई मतलब जो है आकलन नहीं किया जा सकता।
जी।